नमस्कार। आज हम पढ़ रहे हैं नेचर ऑफ Industrial Sociology, औद्योगिक समाजशास्त्र की प्रकृति। औद्योगिक समाजशास्त्र की प्रकृति में हम देखते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र की प्रकृति किस तरह की है। औद्योगिक समाजशास्त्र विज्ञान है या कला है या दोनों हैं। मैं मीनू वॉल्टर आज आपको समाजशास्त्र की, औद्योगिक समाजशास्त्र की प्रकृति क्या है इसके बारे में इस वीडियो में बताऊंगी। जैसे हम जानते ही हैं कि वैज्ञानिक आविष्कारों ने विज्ञान की पद्धतियों में आधुनिक दुनिया में एक नया इतिहास रचा है। विज्ञान मूल्य रहित होता है, यह वस्तुनिष्ठ, ऑब्जेक्टिव तथा पक्षपात रहित रहता है, बायसलेस होता है और साथ ही यह सामान्यकरण पर आधारित होता है, एक जर्नलाइजेशन पर बेस होता है, जहाँ सब लोग अपने अपने परिवारों में सिमटे हुए हैं, वहीं विज्ञान और वैज्ञानिक आविष्कारों की जो रफ्तार है वो बहुत ही अधिक तीव्रता से अपनी गति पकड़ती जा रही है। दुनिया के लिए एक खिड़की की तरह टेलीविज़न ने विश्व बाजार को एक नया परिदृश्य निर्मित किया है, उसे इंटरनेट से विस्तृत किया है और उसी इंटरनेट के माध्यम से आज हमारी अध्ययन अध्यापन चल रहा है। विज्ञान के एक नए क्षितिज का हमने स्पर्श किया है। राष्ट्र की सीमा के आर पार संचार तथा संपर्क की नई उत्तेजना प्राप्त हो रही है।
विज्ञान ने दुनिया के चेहरे को बदल दिया है। वहीं प्रौद्योगिकी ने आधुनिक दुनिया की एक नई बुनियाद को सुदृढ़ किया है। एक नया जीवन दिया है, एक नई जीवन पद्धति दी है और एक नए समाज की रचना की है। औद्योगिक समाज ने जो हमारे परंपरागत समाज थे, उनसे अनेक परिप्रेक्ष्यों में बिल्कुल अलग कर दिया है, जहाँ विज्ञान और प्रौद्योगिकी में तर्कपूर्ण एवं घनिष्ठ संबंध हैं। बोटोमोर कहते हैं कि दुनिया के चेहरे बदलने से, यानी दुनिया के जो चेहरे बदलने में मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य का भी एक विशेष योगदान है, क्योंकि औद्योगिक समाजशास्त्र में विज्ञान, प्रौद्योगिकी तथा सामाजिक आर्थिक मुद्दों से जुड़े पहलुओं पर विचार होता है। अगर हम वर्तमान में औद्योगिक समाजशास्त्र को एक महत्वपूर्ण तथा गतिशील विज्ञान मानते हैं तो कार्य की दुनिया, औद्योगिक संरचना तथा आर्थिक प्रक्रिया मनुष्य के सामाजिक संबंधों को प्रभावित करते हैं। साथ ही मनुष्य की सामाजिक पहचान, जीवन पद्धति, सामाजिक सरोकारों को भी निश्चित करने में सहायक है। औद्योगिक समाज में, औद्योगिक समाजशास्त्र में अगर हम बात करें कि औद्योगिक समाजशास्त्र की तो गिस्बर्ट लिखते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र में उद्योग की वास्तविकता का अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार औद्योगिक समाजशास्त्र में उत्पादन, वितरण, उपभोग, विनिमय, कार्य संगठन से जुड़े विभिन्न मसलों की हकीकत को रेखांकित किया जाता है। इसके अंतर्गत जो श्रमिक हैं, जो कामगार हैं, उनकी जो हकीकत है, जिसे हम कहेंगे कि ज़मीनी सच्चाई और उनके रहन सहन के संबंधों का बहुत ही गहनता से और पारदर्शिता से अध्ययन किया जाता है।
अब प्रश्न ये उठता है कि औद्योगिक समाजशास्त्र की प्रकृति क्या है? किस तरह से औद्योगिक समाजशास्त्र अपना अध्ययन कार्य करता है, उसका नेचर क्या है? तो हम देखते हैं कि Industrial Sociology की प्रकृति में आज हम देखते हैं कि industrial sociology as a science, औद्योगिक समाजशास्त्र एक विज्ञान के रूप में। विज्ञान क्या है? विज्ञान किसी भी विषय का क्रमबद्ध ज्ञान, क्रमबद्ध ज्ञान पूर्वक व्यवस्थित अध्ययन है, जिसमें किसी तथ्य विशेष के कारण और परिणाम के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। जहाँ हम बात करते हैं कि विज्ञान में अवलोकन और प्रयोगों द्वारा किसी तथ्य की समानताओं का अध्ययन किया जाता है और उसी के आधार पर सिद्धांत बनाए जाते हैं। विज्ञान की भी दो शाखाएँ हैं, यथार्थ विज्ञान और आदर्श विज्ञान। यथार्थ यानी वास्तविक विज्ञान, वास्तविक स्थिति का जो अध्ययन करते हैं, जिसमें अध्ययन किया जाता है, साथ ही कारण तथा परिणाम, कॉज एंड इफेक्ट्स, कारण तथा परिणाम में संबंध स्थापित करता है। यथार्थ विज्ञान केवल क्या है प्रश्न का ही समाधान प्रस्तुत करता है। वहीं दूसरी ओर हम अगर बात करें आदर्श विज्ञान का, तो आदर्श विज्ञान का जो संबंध है वह आदर्शों की स्थापना से होता है और वह ये बतलाता है कि वस्तु स्थिति क्या होनी चाहिए। इस प्रकार हम देखते हैं कि जो यथार्थ और वास्तविक विज्ञान है वह वास्तविक स्थिति को बतलाता है, जबकि आदर्श विज्ञान हमारे समक्ष आदर्श प्रस्तुत करता है। तो औद्योगिक समाजशास्त्र की प्रकृति वैज्ञानिक है, क्योंकि इसमें वैज्ञानिक पद्धतियों से मानव व्यवहार के सामाजिक पहलू का अध्ययन किया जाता है।
इसके अंतर्गत समाज का व्यवस्थित और क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। साथ ही समाज ऐसे नियमों की परीक्षा और पुनर्परीक्षा भी की जा सकती है जो औद्योगिक सामाजिक घटनाओं का कार्य संबंध स्थापित करता है और पूर्वानुना पूर्वानुमान भी लगाया जा सकता है। अब हम देखते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र को किस तरह से विज्ञान माना जाता है और किस तरह से औद्योगिक समाजशास्त्र विज्ञान है। इसमें हम फर्स्ट देखते हैं वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग, क्योंकि औद्योगिक समाजशास्त्र में अध्ययन करने के लिए वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है, जिसमें सामाजिक सर्वेक्षण, अनुसंधान, सूक्ष्म अवलोकन, तथ्य एकीकरण, वर्गीकरण, सत्यापन, सामान्यकरण के द्वारा सामान्य नियम बनाए जाते हैं और ये सामान्य नियम ही औद्योगिक समाजशास्त्र के सिद्धांत होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं तथ्यात्मक अध्ययन। औद्योगिक समाजशास्त्र संबंधों का तथ्यात्मक अध्ययन करता है, जो उसकी वास्तविक वस्तुस्थिति को स्पष्ट करता है और इसके जो निर्णय होते हैं वो तटस्थ एवं वस्तुनिष्ठ होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि सिद्धांत सार्वभौमिक है, यानी औद्योगिक समाजशास्त्र का सिद्धांत भी समान परिस्थिति होने पर सभी देशों में तथा सभी समयों पर एक सा परिणाम देता है। कामगारों एवं प्रबंधकों के परस्पर अच्छे संबंध होने पर ही उत्पादन पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट हम देखते हैं सिद्धांत प्रमाणिक हैं, यानी औद्योगिक समाजशास्त्र के जो सिद्धांत हैं वे प्रमाणिक हैं। सिद्धांतों का हम परीक्षण और पुनर्परीक्षण करें तो वो सदैव सिद्ध होते हैं, सही सिद्ध होते हैं। इनकी जांच कभी भी की जा सकती है। जैसे श्रमिकों में अगर असंतोष है, दमन नीति है, तो वो कार्य की खराब दशाएं श्रमिकों में तनाव उत्पन्न करती हैं। नेक्स्ट है कार्य कारण संबंधों की व्याख्या करना।
यानी जो औद्योगिक समाजशास्त्र का अध्ययन कार्य कार्य कारण संबंधों की व्याख्या करता है, साथ ही क्या है के साथ कैसे का भी पता लगाता है। नेक्स्ट है भविष्यवाणी करने की क्षमता। औद्योगिक समाजशास्त्र मानवीय व्यवहार एवं औद्योगिक संबंधों में भविष्यवाणी भी कर सकता है, जो भविष्य में सही सिद्ध होती है। तो उपरोक्त आधार पर हम कह सकते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र विज्ञान कहने में इसे कोई आपत्ति नहीं होगी, क्योंकि यह स्वीकार ही करना पड़ेगा कि औद्योगिक समाजशास्त्र स्वतंत्र प्रकृति का विज्ञान है, ना कि निर्भर विज्ञान। औद्योगिक समाजशास्त्र में हम देखते हैं कि इसके दो पक्ष हैं, वास्तविक और आदर्शात्मक। वास्तविक पक्ष में औद्योगिक समाजशास्त्र की वास्तविक स्थिति का अध्ययन किया जाता है और आदर्शात्मक पक्ष में स्थिति का आदर्श में विवेचन किया जाता है। समाजशास्त्रियों का ये मानना है कि समाजशास्त्र वास्तविक विज्ञान है, परंतु कुछ विज्ञान विद्वानों का मानना है कि समाजशास्त्र आदर्श विज्ञान नहीं है। उनका कहना है कि समाजशास्त्र की जो वैज्ञानिक नींव है वो तभी मजबूत होगी, तभी दृढ़ होगी जब वास्तविक तथा आदर्श दोनों का अलग अलग रखा जाएगा। परंतु यह विचार ठीक नहीं है, क्योंकि आज के औद्योगिक युग में समाज वैज्ञानिकों से नवीन औद्योगिक समस्याओं जैसे श्रमिकों के कल्याण की समस्या, अनुपस्थिति की समस्या, वैयक्तिक और सामाजिक सामंजस्य की समस्या आदि के विषय में निर्णय लेने की अपेक्षा की जाती है, जो आदर्श का सूचक है। अतः औद्योगिक समाजशास्त्र एक आदर्श विज्ञान भी है। औद्योगिक समाजशास्त्र का यह हमने एक विज्ञान के रूप में पढ़ा था। अब हम देखते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र कला के रूप में, industrial sociology as a art. औद्योगिक समाजशास्त्र कला भी है, क्योंकि इसका महत्व इस बात में निहित है कि वह औद्योगिक समाज से उत्पन्न समस्याओं का समाधान करने में सहायक है। साथ ही औद्योगिक समाजशास्त्र में केवल औद्योगिक समाज का व्यवस्थित अध्ययन करना ही पर्याप्त नहीं है, वरन उसे सामाजिक परिवर्तनों एवं सुधारों के लिए व्यवहारिक व्यवस्थाएँ एवं योजनाएँ भी प्रस्तुत करनी चाहिए। औद्योगिक समाजशास्त्र का कलात्मक और व्यवहारिक पहलू इस बात पर अधिक स्पष्ट है कि आज के युग में औद्योगिक समाजशास्त्र एक प्रमुख विषय औद्योगिक नियोजन है और औद्योगिक नियोजन की सहायता से देश में बहुत अधिक आर्थिक विकास लाने और बेरोज़गारी की समस्या को दूर करने का प्रयत्न किया जा सकता है। इसलिए औद्योगिक नियोजन एवं योजना के निर्माण और क्रियान्वयन में औद्योगिक समाजशास्त्रियों की आवश्यकता पड़ती है। इस तरह से हम देखते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र विज्ञान भी है और कला भी। Thanks. Have a nice day.